मैं कहानिया लिखता नहीं, मैं कहानियों को चोरी कर लेता हूँ, ये बात कही है बाहु बली, ट्रिपल आर, बजरंगी भाईजान और मरसल जैसी कहानी लिखने वाले के विजेंद्र परसाद ने यानि की स.स. राजमौली के पिता ने ये सारी Blochbuster कहानिया इनों ने लिखिये, लेकिन कैसे लिखिये, इसकी प्रेड़ना क्या है, ये बात इनों ने खुदी बता दी इनका यही कहना है कि कहानिया लिखते नहीं, ये कहानियों को चुरा लेते हैं अच्छी कहानी के लिए ज़रूरी है कि आप कितना सटीव धंग से जूट को बोल पाते हैं कहानिया आपके चारो तरफ हैं, चाहे वो रामायड हो, महा भारत हो या असली घटना पर आधारित कोई कहानी हो, कहानी आपके आसपास ही होती है बस आपको करना ये होता है कि आपको उसे एक अलग अंदाज में अलग तरीके से जन्ता के सामने प्रस्तुत करना होती है यानि कि ये कहानिया चुरा नहीं रहे, कहानियों को अलग तरीके से प्रस्तुत कर रहे हैं। इनकी जो पिछली फिल्म थी ट्रिपल र, इस फिल्म में सिर्फ इंडिया में नहीं, पुरी दुनिया में जोड़दार हंगामा मचा कर रखा हुआ है। जो स्वतंतरता सेनानिते, अलूरी सीताराम राजू और कोमा राम भीम। ये दोनों ही किरदार अपनी रियल जिंदगी में एक दूसरे से कभी नहीं मिले था। लेकिन K.V.V. विजेंद्र परसाद ने जिस तरह से इन दोनों को एक साथ लाकर जिस तरह से स्वतंतरता संग्राम में युद्य करते भी दिखाया है, ये अपने आप में बड़ा ही बेजोड लगा था और दर्शगों ने इनी चीज़ों को पसंद किया था। हाला कि ट्रिपल आर के सिक्वल की भी बात जो है वो कन्फर्म कर दी गई है, यानि इसका पार्ट टू आने वाला है। और तो और इस फिल्म का आइडिया भी जो है उन्होंने ब्रेक कर लिया है, उसके पर जल्दी ही कहानी लिखने की शुरुबात करने वाले हैं। इनका यही कहना है कि अपनी ओडियंस में कहानी के प्रती भूग जगाने की जो बात होती है, वो आपके अंदर जिग्यासा पैदा करती है कि आपको और कितना बेहतरी लिखना है। मैं हमेशा अपनी ओडियस के साथ यही चीज करता हूँ कहानी के प्रती भूग को जगा देता हूँ एक जिग्याशा पैदा कर देता हूँ उनका यही कहना है कि आपको करना कुछ नहीं पड़ता है एक जूट को इस तरह से पेश करना पड़ता है जन्ता के सामने कि वो आर्जेसी कहानिया है यह जन्ता को बहुत ज़्यादा पसंद आती है